नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi. आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम good morning India. Good morning India में आज खबरें आपकी मतलब की हैं, क्योंकि देश में कोरोना के मामले कम होते नजर आ रहे हैं, इसलिए तमाम राज्यों ने आज से अनलॉक की प्रक्रियाएं शुरू कर दी। आज कहां पर क्या कुछ खुला हुआ है बताएंगे आपको, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं आज का सुविचार। सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलना भी जरूरी है मंजिल को पाने के लिए। तो इसी पॉजिटिव नोट के साथ चलिए खबरों का भी रुख कर लेते हैं। राजधानी दिल्ली में कोरोना वायरस महामारी की सुधरती स्थिति के मद्देनजर शहर की अर्थव्यवस्था फिर से पटरी पर आने को तैयार हो गई है। अनलॉक की प्रक्रिया के तहत आज से मेट्रो का परिचालन भी शुरू हो गया है। फिलहाल मेट्रो 50% क्षमता के साथ चल रही है। वहीं आज से दिल्ली में ऑड इवन के आधार पर बाजार भी खुलेंगे। 19 अप्रैल को लागू किए गए मौजूदा लॉकडाउन को 14 जून तक बढ़ा दिया गया है। बता दें, दिल्ली में उत्पादन और निर्माण कार्य गतिविधियों को मंजूरी देने के साथ पिछले हफ्ते अनलॉक की प्रक्रिया शुरू की गई थी। मॉल, बाजार और कारोबारी परिसर यानी कि साप्ताहिक बाजारों को छोड़कर दुकानों के नंबरों के आधार पर सम विषम आधार पर सुबह 10 बजे से रात 8 बजे तक खुले रहेंगे। वहीं डीडीएमए के अपने अपने आदेश में कहा है कि इसका मतलब है कि सिर्फ 50% दुकानें यानी कि आवश्यक वस्तुओं की बिक्री करने वाली दुकानों को छोड़कर खुली रहेंगी। हालांकि शैक्षणिक किताबें और स्टेशनरी की दुकानें, मॉल, बाजार और बाजार परिसरों में पंखे आदि की दुकानों को समय की पाबंदी के बगैर हफ्ते में सातों दिन खोलने की इजाजत होगी। आयकर विभाग का नया पोर्टल आज से शुरू हो रहा है। बता दें, आयकर विभाग के मुताबिक टैक्स पेयर इस पोर्टल पर ऑनलाइन विवरण दे सकेंगे। इसके साथ ही ये पोर्टल दिए गए विवरण की तत्काल प्रोसेसिंग की सुविधा से जुड़ा हुआ है और इससे कर रिफंड की प्रक्रिया भी शीघ्र पूरी की जा सकेगी। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अनुसार ये पोर्टल www.incometax.com आज से शुरू हो रहा है। इस पोर्टल से की सुविधा से जुड़ा होगा और इससे कर रिफंड की प्रक्रिया भी शीघ्र पूरी की जा सकेगी। इसके साथ ही सीबीडीटी एक नई पेमेंट कर पेमेंट सिस्टम भी 18 जून का शुरू करने जा रहा है। पोर्टल पेश किए जाने के बाद में मोबाइल ऐप भी जारी किया जाएगा ताकि करदाता उसकी विभिन्न सुविधाओं को से परिचित हो सके। मौसम विभाग ने रविवार को दक्षिण पश्चिम मानसून के दक्षिण के कुछ और हिस्सों महाराष्ट्र और पूर्वोत्तर पहुंचने की घोषणा की है। रविवार तक इसने महाराष्ट्र के 30% हिस्सों को कवर कर लिया और पुणे और रायगढ़ जिले में प्रवेश कर दिया। मौसम विभाग के मुताबिक मानसून के अगले हफ्ते तक मुंबई पहुंचने की पूरी संभावना है। मानसून ने अपने शेड्यूल के 2 दिन लेट गुरुवार को दक्षिण में केरल के तट पर दस्तक दी थी। इसके साथ ही मौसम विभाग ने कहा है कि मानसून ने पूर्वोत्तर के पूरे इलाके को कवर कर लिया है। मौसम विभाग ने कहा कि दक्षिण पश्चिम मानसून महाराष्ट्र में पहुंच गया है। यह औपचारिक रूप से तटीय रत्नागिरी जिले के हरनाई बंदरगाह में पहुंच गया है। इसके दस्तक देने के वास्तविक क्षेत्र सोलापुर तथा मराठवाड़ा के कुछ हिस्से तक और उसके बाद तेलंगाना और आंध्र प्रदेश तक होता है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने कहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून मध्य अरब सागर, कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों यानी कि गोवा, महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में, कर्नाटक के अंदरूनी हिस्से, तेलंगाना के कुछ हिस्से और आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु के कुछ हिस्सों, मध्य प्रदेश, बंगाल की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के पूर्वोत्तर हिस्सों तक पहुंच चुका है। आईएमडी के राष्ट्रीय मौसम पुनः अनुमान के केंद्र के राजेंद्र जेनामानी ने कहा है कि 7-8 जून को कम बारिश होने का अनुमान है। वहीं GoodMorningIndia में अगली खबर का रुख करेंगे जो पाकिस्तान से आ रही है। बेहद दुखद खबर है। दरअसल पाकिस्तान में सुबह सुबह एक बड़ा रेल हादसा हो गया है। सिंध के डहरकी इलाके में दो ट्रेनें आपस में टकरा गई और इस हादसे में कई लोगों की जान जाने की आशंका है। शुरुआती जानकारी के मुताबिक अभी तक 30 लोगों की इस हादसे में जान जा चुकी है। मिल्लत एक्सप्रेस और सर सैयद एक्सप्रेस में भिड़ंत में अभी मरने वालों की संख्या और बढ़ने की आशंका है, क्योंकि अभी भी कई लोग बोगियों में फंसे हुए हैं। हादसा घोटकी के पास हुआ है। जानकारी के मुताबिक मिल्लत एक्सप्रेस की बोगियां अनियंत्रित होकर दूसरी ट्रैक पर जा गिरी और सामने से आ रही सर सैयद एक्सप्रेस उससे टकरा गई। इस वजह से बोगियों के टुकड़े हो गए और इस हादसे में अब तक 30 लोगों के मारे जाने की खबर है, जबकि 40 से 50 लोग घायल बताए जा रहे हैं। वहीं मिल्लत एक्सप्रेस की 8 बोगियां ट्रैक से उतर गई हैं। GoodMorningIndia में खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देखिए देश में कोरोना के मामले कम हुए हैं, इसलिए आज से अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो गई है, लेकिन सावधानी बरतना बहुत ज्यादा जरूरी है। हालांकि मार्केट खुल गए, मॉल्स खुल गए, लेकिन सावधानी अभी भी बहुत ज्यादा बरतनी है। इसीलिए अपना, अपनी फैमिली और अपने फ्रेंड्स का बहुत ख्याल रखें, क्योंकि मामले जरूर कम हुए हैं लेकिन खतरा अभी टला नहीं है। फिलहाल के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।